नमस्ते, Prabha ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम रतालू पकाने का अनोखा तरीका बता रहे हैं। ना तो आपको पानी डाल के उबालना है, ना भूनना है। हम ऐसे तरीके से बताएँगे कि बहुत ही टेस्टी ये रतालू बनेगा, बहुत ही आसान तरीके से भी बनेगा। ये रतालू अच्छे से धो के और पोंछ लें ताकि इसमें पानी ना लगा रहे। अब ये रतालू हम अच्छे से पतीले में जमा के रख देंगे। जो बड़ा मोटा रतालू होगा उसको नीचे कर देंगे और जो पतला होगा उसको ऊपर कर देंगे। अभी हमारे रतालू रख गए हैं। हमने इतना घी लिए हैं चम्मच में, इतना घी रतालू में डाल देंगे, इधर उधर कर देंगे तो पूरे रतालू में अच्छे से हो जाएगा। अब हम गैस चालू कर दिए हैं। चालू करके गैस धीमा करेंगे। जब आप रतालू पकाएँगे तो इससे ऐसी आवाज़ आएगी, ये फूटेगा नहीं, इससे डरिए मत। अब रतालू हमारे पंद्रह से बीस मिनट हो गए, हमने देखे जो पतले रतालू हैं वो पक गए हैं, जो मोटे हैं तो उनको पंद्रह मिनट के लिए फिर से पलट दीजिए और ढक दो, फिर पक जाएँगे वो भी। ये देखिए, ये रतालू हमारे पक गए हैं, या घी भी इतना बच गया है, इसमें कोई ज़्यादा घी नहीं लगता है। इसे आप कुकर में ना पकाएँ क्योंकि कुकर फटने का डर रहता है और कुकर की नोजल भी ख़राब हो जाती है, इसलिए पतीले में ही रतालू पकाएं तो बहुत ही आसान तरीके से आधे घंटे में रतालू पक के तैयार हो जाता है। अब हमारे रतालू ये पक के तैयार हो गए हैं। देखिए, उबले हुए रतालू जैसे इसका छिलका पूरा निकल जाता है। व्रत में आप इसी तरीके से रतालू बनाकर खाइए, आपको रतालू बहुत स्वादिष्ट लगेंगे। आप सरसों का तेल छोड़कर कोई भी तेल यूज कर सकते हैं, पर व्रत में मूंगफली और तिल का तेल और घी से ही बनाएं। इस तरह के रतालू बनाकर आप खाइए। ये उबले हुए और भुने हुए रतालू से ज़्यादा टेस्टी ये रतालू का टेस्ट रहता है। आप रतालू को ज़रूर बनाइए और दूसरों को भी बताइए। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, Prabha ki Rasoi को सब्सक्राइब करें। आपको ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।